अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये इक्वेशन दे रखी है, ठीक है। तो इस इक्वेशन में स्ट्रेट लाइन के बीच में एंगल आपको फाइंड करके बताना है कितना डिग्री होगा, ठीक है। तो आपको पहले इक्वेशन क्या दे रखी है वो देखिए, y square minus x y minus six x square. तो y square minus x y minus six x square is equal to zero. पहले इसको सीधा लिख देते हैं, तो minus six x square minus x y plus y square is equal to zero. अब अब इसमें क्या करते हैं, ए बी सी की वैल्यू निकाल लेते हैं। ए is equal to है माइनस सिक्स, ये ए होता है, बी is equal to one है, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है बी, और टू एच एक्स वाई, तो एच की वैल्यू आ जाएगी एक्स वाई का कोफिशिएंट है माइनस वन अपॉन टू। यहाँ टू एच होता है, वो एच जो, जो टू है वो डिवाइड में चला जाएगा।
अगर आप पिछले क्वेश्चन देखोगे तो आपको ये वाले क्वेश्चन समझ आ जाएंगे, मतलब ए एक्स स्क्वायर बी है two h x y plus b y square, है ना, CONIC SECTION की इक्वेशन से कंपेयर करके निकालते हैं। अब देखो ए बी और एच की वैल्यू आ गई, अब आपको निकालना है टेन थीटा एंगल। फॉर्मूला होता है two root h square minus a b upon a plus b. तो वैल्यू पुट कर दीजिए two root h square, h की वैल्यू है हाफ, हाफ का square one by four minus a into b, a की value minus six into one है तो minus minus plus six upon a plus b minus six plus one. तो ये आ गया स्टूडेंट
टू सिक्स फोर जा एलसीएम लेंगे तो ट्वेंटी फोर और one twenty five by four और नीचे आ जाएगा माइनस का फाइव और ये आ जाएगा फाइव बाई टू, ऊपर ट्वेंटी फाइव का रूट होता है फाइव और इसका हो जाएगा टू, नीचे आ जाएगा माइनस का वन और ये प्लस माइनस का आएगा फाइव बाई टू, है ना, तो टू से टू कैंसिल, प्लस माइनस का फाइव आएगा, नीचे आएगा माइनस का फाइव। अगर मैं प्लस का लेता हूँ तो माइनस का वन आएगा थीटा, टेन थीटा, है ना, और अगर मैं माइनस का लेता हूँ तो प्लस वन आएगा। यहाँ से वन थर्टी फाइव डिग्री आंसर आ रहा है, यहाँ से फोर्टी फाइव डिग्री आंसर आ रहा है, तो दोनों में से देखते हैं कौन सा आंसर अपना सही है, है ना। वन थर्टी फाइव या फोर्टी फाइव में से कोई एक आपको दे रखा हो तो वो आपको सिलेक्ट करना
है, यानी अपना जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, फोर्टी फाइव। ठीक है स्टूडेंट, थैंक यू।